जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों, पाँच साल पहले मैंने निर्णय लेने पर एक वीडियो बनाई थी जिसमें निर्णय लेने के दस नियम बताए थे। आज इस वीडियो पर दस मिलियन व्यूज आ चुके हैं, परंतु कई बार ऐसा होता है कि हम लोग इतने सक्षम होते ही नहीं कि निर्णय ले सकें। नहीं नहीं, मैं आपको किसी भी तरह से कम नहीं आंक रहा। बात को उदाहरण से समझिए। मान लो आपको कोई निर्णय लेना है तो या तो आपके अंदर से एक आवाज आएगी जो आपको गाइड करेगी कि सही क्या है। कुछ लोग इसको आत्मा की, मन की या बुद्धि की आवाज भी कह सकते हैं, या फिर हो सकता है आप किसी एक्सपर्ट की मदद से कोई निर्णय ले लो। ये एक्सपर्ट कोई भी हो सकता है। अर्जुन के लिए श्री कृष्ण ये एक्सपर्ट थे। आपके लिए कोई समझदार इंसान, कोई डॉक्टर या कोई साइकोलॉजिस्ट हो सकता है। मेरी खुद की बहन पंखुरी कुमार ऑनलाइन या ऑफलाइन काउंसलिंग करती है, लोगों को सलाह देती है। Couple counselling, anger, depression, addiction आदि जैसी समस्याओं को सुलझाने में आपकी मदद कर सकती है। तो या तो आप अपने भीतर की आवाज सुनकर या फिर किसी एक्सपर्ट की सलाह से निर्णय ले सकते हो, परंतु हर बार तो ऐसा कर पाना संभव ही नहीं। मेरा एक दोस्त है जो पिछले पांच सालों से अपने लिए लड़कियां देखे ही जा रहा है, परंतु निर्णय ले ही नहीं पा रहा कि शादी किससे करनी है। अब किसी से एक बार मिलकर बात कर कर आप उसके बारे में सब कुछ तो जान नहीं सकते, और हमारे समाज में ये भी संभव नहीं कि आप शादी से पहले किसी से बार बार मिलो, बात करो। तो ऐसे में क्या करें? कई बार हमारा मन या हमारा दिमाग हमें कोई सुझाव नहीं देता और ना ही हमें कोई एक्सपर्ट ओपिनियन मिल पाती है। तो ऐसे में निर्णय कैसे लें? चलिए इसको जानते हैं एक कहानी से। ऐसी कहानी आपने पहले कभी सुनी नहीं होगी और ये कहानी मेरे दिल के बेहद करीब है क्योंकि ये हमें देती है जिंदगी की सबसे इम्पोर्टेंट सीख। तो चलिए सीधा आते हैं कहानी पर। प्राचीन समय की बात है, एक हीरों का व्यापारी था। जिस राज्य में वह रहता था वहां का राजा बड़ा ही क्रूर था। व्यापारी के पास पुश्तैनी हीरे थे जो बड़े ही दुर्लभ होने के कारण अत्यंत कीमती थे। लोग तो ये भी कहते थे कि ये दुनिया के सबसे कीमती हीरे हैं। हीरो की भनक राजा को हुई तो राजा ने इन हीरो को हड़पने की सोची। अब क्योंकि हीरे अत्यंत कीमती थे, राजा इसकी कीमत अदा नहीं करना चाहता था। राजा चाहता था कि वो इन हीरो को किसी तरह से व्यापारी से छीन ले, परंतु व्यापारी ने भी कच्ची गोटियां नहीं खेली थी। व्यापारी ने हीरो को कहीं छुपा दिया और समय बीतता चला गया और अंत वो दिन आ गया जब व्यापारी मृत्यु शैया पर था। इस व्यापारी के दो पुत्र थे जो कि अपने पिता के पास खड़े थे। व्यापारी ने मरने से पहले अपने दोनों पुत्रों को बताया कि पास रखे संदूक में मैंने एक नक्शा छिपा के रखा है। इस नक्शे में उस स्थान का पता है जहां पर मैंने दुनिया के सबसे महंगे हीरो को राजा से बचाकर जमीन में गाड़ कर रखा है और हीरो के साथ ही मैंने खूब सोना भी छिपा दिया है। दोनों बेटों ने संदूक से नक्शा निकाला तो पिता ने बताया, तुमको इस रास्ते पर चलना है और आगे चलकर एक रास्ता दो रास्तों से निकलता है। एक रास्ता दाएं को जाता है और एक बाएं को, और इन्हीं दोनों में से एक रास्ता गलत है और दूसरा सही। गलत रास्ते पर आगे बढ़े तो आंधी तूफान का सामना करना पड़ेगा और वही सही रास्ते पर चलने पर तुमको वो स्थान मिलेगा जहां पर महंगे हीरे गड़े हैं। समस्या ये भी थी कि ये दोनों रास्ते ही रेगिस्तान से होकर ही गुजरते थे। ये जानकारी देकर कुछ ही समय बाद व्यापारी ने दम तोड़ दिया। पिता की मृत्यु के बाद बेटों ने अंतिम संस्कार किया और सोचने लगे कि कैसे वो लोग हीरो तक पहुंचेंगे। और तो और पिताजी ने ये भी ठीक से नहीं बताया कि दाएं वाले रास्ते पर जाने से हीरा मिलेगा या बाएं वाले रास्ते पर जाने से। दोनों भाइयों ने काफी सोच विचार किया और इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि रास्ता काफी लंबा है, इस काम में समय भी काफी लगेगा और ये भी संभव है कि दोनों भाई भूख और प्यास से रेगिस्तान में ही दम तोड़ दें। दोनों इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि इस काम के लिए उन्हें किसी और व्यक्ति की सहायता लेनी चाहिए ताकि अपने साथ वो एक और ऊंट लेकर जा सकें। इस ऊंट पर ये लोग खाने पीने का सामान लेकर जाएंगे और अगर सोना काफी अधिक हुआ तो सोने को भी ऊंट पर ही लाद कर ले आएंगे। परंतु अब समस्या ये थी वो किस व्यक्ति को अपने साथ लेकर जाएं, क्योंकि व्यक्ति ऐसा होना चाहिए जो शारीरिक तौर पर तो मजबूत हो ही, साथ साथ मानसिक तौर पर भी मजबूत हो। और तो और व्यक्ति ईमानदार और नेक नीयत का चाहिए था। दोनों भाइयों को अपने बचपन के एक एक मित्र की याद आई और ये दोनों जा पहुंचे उनसे मिलने। अब दोनों ही भाइयों ने अपने अपने दोस्तों से हीरो वाली बात छुपाई, बस ये कहा कि उनको सही रास्ता तलाश के देना है और दोनों को पहले ही बता दिया गया कि काम जोखिम भरा है। दोनों मित्र दोनों भाइयों के बहुत करीब थे, दोनों पर ये लोग आंख मूंद कर भरोसा करते थे, परंतु व्यक्ति तो एक ही चाहिए था और उसी व्यक्ति का चुनाव होगा जो ज्यादा बुद्धिमान होगा। और कहना मुश्किल था कि दोनों में से अधिक बुद्धिमान कौन है। दोनों भाइयों ने निर्णय लिया कि अभी हम इन दोनों को ही साथ ले चलते हैं और निर्णय की घड़ी जब आएगी तो पता चल ही जाएगा कि कौन कितने पानी में है। अब चारों ने चार ऊंट लिए और निकल पड़े अपनी मंजिल यानी हीरो की खोज में। सभी ऊंटों पर पर्याप्त मात्रा में पानी और खाने का सामान रखा था और ये भी तय कर लिया गया कि इनमें से एक ऊंट अपनी सवारी के साथ वापस आ जाएगा। कुछ दिनों तक सीधा चलने के बाद अंत वो रास्ता आ गया जो आगे से दो रास्तों की ओर बढ़ जाता था। दोनों भाइयों ने दोनों दोस्तों से कहा, हम लोग अब विश्राम करने लगे हैं और अब तुम दोनों को खोजना है कि कौन सा रास्ता सही है और कौन सा गलत। एक भाई ने कहा, याद रखना, एक रास्ता सही होगा और दूसरा गलत, और जो भी सही रास्ते पर जाएगा वही हमारा तीसरा साथी बनेगा और हम उसको इनाम स्वरूप सोना देंगे।
अब दोनों दोस्त अपने अपने ऊँटों पे सवार कुछ कदम आगे बढ़े और उस बिंदु पर आ खड़े हुए जहां से रास्ता बटा था। दोनों ने देखा दोनों रास्ते एक से ही हैं। किस रास्ते पर जाना है इसके लिए ना तो भीतर से आवाज आ रही है, ना ही यहाँ पर कोई बताने वाला है कि कौन सा रास्ता सही है और ना ही वापस जाकर कोई फायदा है। तो अब क्या करना चाहिए? खैर, ना जाने क्या सोचकर पहले दोस्त ने अपने ऊंट को दाएं तरफ घुमा दिया और दाएं रास्ते पर आगे बढ़ता ही गया। वहीं दूसरा दोस्त दूसरे रास्ते की ओर देखता ही रहा और सोचता रहा कि अगर वो आगे बढ़ा तो क्या होगा। दाईं ओर से धूल मिट्टी उड़ती दिखी। जो दोस्त गया था अब वो ऊंट पर वापस आ रहा था। तीनों उसको देखकर दंग रह गए। फिर दूसरे दोस्त ने दोस्त से मुस्कुराकर पूछा, गलत रास्ता ना? पहला दोस्त बोला, हाँ। दोनों भाइयों ने कुछ विचार विमर्श किया और कहा, बधाई हो, हमने अपने साथी को चुन लिया है। तो दूसरा दोस्त बोला, शुक्रिया। भाई बोले, तुम्हें नहीं, हमने पहले दोस्त को चुना है। दूसरा दोस्त क्रोध में आकर बोला, परंतु आपने ही तो कहा था जो भी सही रास्ते पर जाएगा वही आपका तीसरा साथी बनेगा, परंतु पहला दोस्त तो गलत रास्ते पर आगे बढ़ा, तो आपने उसको क्यों चुना? भाइयों ने बताया, क्योंकि पहले दोस्त ने ही ये पता लगाया कि गलत रास्ता कौन सा है, जिस कारण हम आगे सही रास्ते पर जा सके, और वहीं तुमने सारा समय यही सोचने में लगा दिया कि सही रास्ता कौन सा है। पहला दोस्त सफल हुआ क्योंकि उसने सोच विचार कर ये निर्णय लिया कि कोई एक रास्ता तो चुनना ही होगा। तो जब सभी रास्ते बंद हो, समझ ही ना आए कि कौन सा रास्ता पकड़ना है, तो कोई एक रास्ता पकड़ लो। समय या तो आपको सफलता देगा या अनुभव देगा, और सफलता और अनुभव दोनों ही कीमती होते हैं। श्री कृष्ण ने Shrimad Bhgwad Gita के तीसरे अध्याय के आठवें श्लोक में बताया है, कर्म ना करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है और कर्म ना करने से शरीर का निर्वाह भी संभव नहीं। श्री कृष्ण ये भी बताते हैं कि हमारा हक केवल कर्म पर है, कर्म फल पर नहीं। और अगर आपको किसी भी तरह एक साइकोलॉजिस्ट की मदद चाहिए तो आप थॉट क्योर डॉट कॉम पर जाकर मेरी बहन से संपर्क कर सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक करके अपने हर कंफ्यूज्ड मित्र के साथ शेयर करना ना भूलें। Hare Krishna.